हेलो दोस्तों, मैं हूं dinesh k vohra, channel 5 hindi पे आपका स्वागत है। सट्टा बाजार और एग्जिट पोल्स, मैंने कल कहा था अपने एक प्रोग्राम में कि मैं बाद में इस पे बात करूंगा। दरअसल एक खेल रचा गया, बहुत सारे लोग प्रसन्न हैं, बिल्कुल होने चाहिए, उनका हक बनता है, लेकिन सट्टा बाजार का एक खेल रचा गया जिसमें मीडिया भी शामिल हुआ और यह कहा गया कि एक खास पार्टी को, भाजपा को इतनी सीटें मिलेंगी। इसमें सीफोलॉजिस्ट कई सो कॉल्ड इन्वॉल्व थे। कई लोगों ने तो 360, 370 तक सीटें दे दी, कईयों ने 350, 300, 340 और बड़े-बड़े क्लेम्स। एक ने तो यहां तक कह दिया कि उड़ीसा में 21 में से 19 सीटें भाजपा की आएंगी, असम में से 14 में से 14 या 12 और 14 सीटें वहां पर इतनी आएंगी और बंगाल में 23 से 25 सीटें भाजपा की आएंगी। अब ये कुछ ऐसे अनुमान थे और साथ में ये कहा गया कि उत्तर प्रदेश में 68 सीटें 80 में से भाजपा को आएंगी। ये बहुत सारे लोगों ने कहा, या उसके आसपास कोई 65, कोई 52, कोई 55, कोई 60, कोई 68, बस 70 से ऊपर कोई नहीं गया, ये कसर रह गई। इसमें बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए और अच्छे-अच्छे कमेंट्स आए जिनके वीडियोस लगातार देखे जाते हैं, जिसमें आरफा का इंडिया भी है, पुण्य प्रसुन्न बाजपेयी भी हैं, अभिसार शर्मा भी हैं और भी बहुत लोग थे। सोशल मीडिया पे काफी हलचल और चर्चा रही इस पे। दरअसल ये 300 350 सीटें डिक्लेयर की गईं, सट्टा बाजार चढ़ा, स्टॉक एक्सचेंज चढ़ा, जिन्होंने शेयर बेचने थे उनको ये 2 दिन की विंडो मिली शेयर बेचने की, तो उनके रुके हुए शेयर्स बिक गए। रही बात सट्टा बाजार की, तो सट्टा तो वहां हर छोटी बात पे लग जाता है। इस बात पे भी लगता है कि आज 2 मिलीमीटर बारिश होगी या नहीं, तो एग्जिट पोल्स तो बहुत बड़ी बात थी, तो वहां पे करोड़ों नहीं अरबों का, खरबों का सट्टा लगा। और यहां पे भी वही बाजार आपके सामने आया। तो क्या एग्जिट पोल को सच मान लिया जाए? एक एग्जिट पोल के जो, अ, लोग थे उन्होंने तो एक डिस्क्लेमर भी इशू कर दिया कि हमने जो वोटर से बात करके ये नहीं किया था, हमने तो इसको जो हवा बह रही थी वहां पे, जो लोगों का इंप्रेशन था उसके बेस पे हमने सीटें तय कर दी। ऐसा लगता मजाक सा हो रहा है। 2004 की याद कीजिए, जब एनडीए शाइनिंग था और कहा गया था कि अटल बिहारी वाजपेयी जी वापस आएंगे, वो गलत गया।
2009 के अंदर भी कहा गया कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन वहां पे कांग्रेस 206 सीटें करीब करीब लेके आई, वहां पे यूपीए जो थी उन्होंने गवर्नमेंट बनाई। 2014 के अंदर बीजेपी को करीब करीब या एनडीए टू को कहा जाए करीब करीब 220, 200, 180 ऐसे सीटें मिल रही थी, उनको 330 के आसपास सीटें मिली, वो भी गलत गया। फिर बिहार का एग्जिट पोल तो बहुत ही ज्यादा गलत गया। पिछले पांच जो स्टेट इलेक्शंस हुए हैं वहां भी गलत गया, एक केसीआर का जो छोड़, छोड़ दो तेलंगाना को तो। इसके अलावा ट्रंप साहब का एग्जिट पोल अमेरिका में गलत गया। इजराइल का जो अभी इलेक्शंस हुए हाल ही में वहां पे एग्जिट पोल गलत हुआ। और अभी परसों बहुत बड़ा एग्जिट पोल एक गलत हुआ, उलटफेर हुआ ऑस्ट्रेलिया के अंदर। ब्रेक्सिट इंग्लैंड के अंदर जो था, ब्रिटेन के अंदर जो पोल था वो गलत हुआ। एक्चुअली लगातार ये दुनिया में हो रहा है कि एग्जिट पोल्स गलत जा रहे हैं। उसका कारण क्या है? कारण ये है कि सीफोलॉजिस्ट सोचते हैं कि लोग बाहर आके ईमानदारी से आपको बता रहे हैं कि उन्होंने किसको वोट किया। दरअसल ऐसा है ही नहीं है, लोग बताते ही नहीं हैं। लोग बहुत सीक्रेटिव हैं, उनमें अवेयरनेस बहुत है और मैं लोगों की तारीफ करूंगा। दरअसल अभी क्या हो गया कि मीडिया के अंदर और ये सीफोलॉजी के अंदर और trp गैदर करने के लिए satta bazar एक साथ मिल गए। ये कुछ नहीं है, मनी स्पिनिंग एक्सरसाइज है, इसके अलावा और कुछ नहीं। असली रिजल्ट तेईस तारीख को आएंगे, जब लोग देखेंगे वो असली आईना होगा, वो बताएगा कि किसकी हवा थी, किसकी हवा नहीं थी। मैंने जो लिखा था एज ए एस्ट्रोलॉजर की, उस पर काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म आए हैं। बहुत सारे लोगों ने तो बड़ी एब्यूजिव लैंग्वेज भी यूज की है, कुछ लोगों ने उनको पसंद भी किया है, वीडियोस वायरल भी हो गए हैं पूरे इंडिया के अंदर और बाहर भी। खैर, परसों नतीजा सामने आ जाएगा। हमने जो अपनी ओपिनियन देनी थी दे दी है। लोकतंत्र के अंदर सबको अधिकार है कि अपनी ओपिनियन दे, हमें सबकी ओपिनियन का सम्मान करना चाहिए, हम उसी हिसाब से लेके चलते हैं इसको। तो अब पुण्य प्रसुन्न बाजपेयी ने देखा जाए तो ये कहा है कि भाजपा की सीटें 150 के आसपास सिमट कर रह जाएंगी, शायद उससे भी कम। उनका एक ग्राउंड विश्लेषण है तो हो सकता है उसके बेस पे वो सही भी हो। अभिसार शर्मा ने कुछ ऐसा नहीं कहा है कि कितनी सीटें आएंगी, लेकिन इंडिकेशंस क्लियर हैं। आरफा का इंडिया, यानी कि आरफा ने जो कहा है कि लगता ऐसा है कि जो उनकी जो ग्राउंड रिपोर्टिंग है, उन्होंने कई स्टेट्स में घूमा है, वो कहीं भी एग्जिट पोल से मेल नहीं खाता है।
बहुत सारे विश्लेषक हैं, इसमें सही बात भी है। तो अब देखते हैं, थोड़ा इंतजार करेंगे, परसों आ, बिल्कुल आईने की तरह सब कुछ साफ हो जाएगा। जो बड़ी बड़ी बातें हैं, हो सकता है मोदी जी जीत भी जाएं, इसमें कोई शक नहीं है, हो सकता है हार भी जाएं, पर परसों का इंतजार करना होगा। खैर, अभी कोई जीता हो या ना जीता हो, सट्टा बाजार, सीफोलॉजिस्ट और trp का जो कार्टेल है वो जीत गया। उन्होंने भरपूर मात्रा में पैसे कमा लिए साहब। मिलते हैं अगले अंक में बहुत जल्दी। शुक्रिया आपका।